नमस्कार दोस्तों अगर आपने अब तक मेरा यूटूब चानल सब्स्राइब नहीं किया है तो कुरुपया सब्स्राइब वाले रेड बटन पे क्लिक कीजिए और नए वीडियो की जानकारी पाने के लिए घंटी वाले यानी बेल वाले आइकाउन पे क्लिक कीजिए जिससे साधारन ब्याज का पुनर अवरतन कारे करना रहेगा साधारन ब्याज का सुत्र होता है मूल्धन गुणा दर गुणा समय भाक्सव जिसे हम लिख सकते हैं पी गुणा आर गुणा टी भाक्सव जिसमें पी होता है मूल्धन आर होता है दर और टी होता है समय जो वर्ष में होता है और हम साधारण ब्याज को i से दर्श आते हैं तो हम लिख सकते हैं i बराबर p गुणा r गुणा t भाग 100 तो हम लिख सकते हैं मिश्रधन यानि a बराबर p प्लस i तो आईए हम इसका उधारण करते हैं मान लीजिए हमें मूल धन यानि p दस हजार दी गई है और हमें दर यानि r दस परसन दिया गया है तो पूछ लिया कि इसका मिश्रधन तीन साल में कितना होगा तो हमें उसने समय दिया है तीन साल और उसने हम से पूछा है a यानि मिश्रधन तो हम लिखेंगे i बराबर p गुणा r गुणा t भाग सो जो होगा दस हजार गुणा दस गुणा तीन भाग सो तो हम सौसर सौक काटने के बाद लिख सकते हैं इसे तीन हजार तो हमारा a जो होता है p प्लस i उसे हम लिख सकते हैं दस हजार और तीन हजार का योगफर जो होगा तेरह हजार तो अब हम बढ़ेंगे चक्रवरद्वी ब्याज साधारन ब्याज में मूलधन समाद ही रहता है इसका मतलब है कि जब हम मिश्रधन निकालते हैं तो उसमें हमेशा हम उसकी पी यानि उसका मूलधन समाद लेते हैं जबकि चक्रवरद्वी ब्याज में हम उसका मूलधन बदलते रहते हैं हर वर्ष बात उसका मिश्रधन ही उसका मूलधन होता है अब हम इसे एक उधारन से समझेंगे अमान लिए आपके से किसी ने बैंक में 10,000 रूपे तीन वर्ष के लिए जमा किये और इस बैंक का दर था 10% तो हमें पता है आपका P है 10,000 जो आपका मूल धन है और आज या निदर है आपका 10% और आपने तीन वर्ष के लिए इसमे जमा किया है तो तीन साल बाद आपका मिश्रधन ग्याद करने के लिए आपको हर वर्ष बाद का मिश्रधन ग्याद कर रहा होगा जो अगले वर्ष के लिए मूद्धन होगा देखिए कैसे तो पहले वर्ष के बाद आपका ब्याज होगा दस हजार, गुणा दस, गुणा एक, भाग सब, एक इसलिए क्योंकि आपके एक वर्ष के लिए यह हम ग्यात कर रहे हैं तो यहां होगा एक हजार, तो अगले साल के लिए आपका जो इस साल का मिश्रधन है वह मूल धन होगा तो इस साल मिश्रधन है दस हजार, और हजार का योगफन, जो है ग्यारा हजार तो अब यहां मिश्रधन ग्यारा हजार आपके अगले साल के लिए मूल धन होगा तो अगले साल का ब्याज होगा 11,000 गुणा 10 गुणा 1 भाग 100 जो होगा 1100 तो अब इस साल के बाद आपका मिश्रधन होगा 10,000 प्लस 1100 प्लस पिछले वर्ष का ब्याज जो है 1000 तो अब आपका मिश्रधन हो गया 12,100 जो आपके तीसरे वर्ष के लिए मूल धन होगा दो साल बाद का जो मिश्रधन है वह है 12,100 तो अब यहां तीसरे वर्ष के लिए मूल धन होगा तो तीसरे वर्ष का ब्याज होगा 12,100 गुणा 10, गुणा 1 भाग साफ जो निकल करके आएगा बारा सो दस तो तीसरे वर्ष बाद आपका मिश्रधन होगा दस हजार प्लस पहले वर्ष का ब्याज जो है हजार प्लस दूसरे वर्ष का ब्याज जो है ग्यारा सो प्लस तीसरे वर्ष का ब्याज जो है बारा सो दस तो यहाँ निकल करके आएगा तो यहाँ निकल करके आएगा 13310 तो यदि आप बैंक से 3 वर्ष बाद अपना धन वापस लेंगे तो बैंक आपको 13310 की रखम देगा क्योंकि बैंक चक्रवरद्धि व्याज का उपयोग लेता है चक्रवरद्धि व्याज के सूत्र से हमें इसका मिश्रधन ग्यात होता है चक्रवरद्धि व्याज का सूत्र होता है A बराबर 1 प्लस R भाग 100 का पावर N गुणा P जहां A इसका मिश्रधन होता है R इसका दर होता है N होता है कितने वर्ष के लिए रकम जमा की गई है और P होता है इसका मूलधन तो इसका चक्रवरद्धी ब्याज निकल करके आता है A-P यानि आपका मिश्रधन माइनस आपका मूलधन तो पिछले उधारण में हमारे पास मिश्रधन निकल करके आया था 13,310 और आपका मूलधन था 10,000 तो आपके पास इसमें चक्रवरद्धी ब्याज निकल करके आएगा 3,310 रुपर अब हम चक्रवरद्धी ब्याज के उप्योग से एक उधारण करेंगे मान लीजिए आपको 9,000 की रकम को बैंक में 2 वर्षों के लिए जमा कराना है और बैंक का दर है यानि बैंक आपको 10 प्रतिशत दर से मुनाफ़ा देता है जो है प्रतिश तो आपको 2 साल बात कितनी रकम ग्याद होगी यानि आप से आपका मिश्रधन पूछ लिया गया वह कितना होगा तो आप लिखोगे चक्रवृति ब्याज के सूत्र से A बराबर 1 प्लस आर भाग सो का पावर N जो होता है T यानि वर्ष गोड़ा P तो यहां हमें दिया गया है एक प्लस दस भाग सो की पावर दो यानि इसका वर्ष गोड़ा 9000 जो निकल करके आएगा 11 भाग 10 का वर्ष गोड़ा 9000 जो होगा 121 गोड़ा 9000 भाग सो जो निकल करके आएगा 10,890 रुपे अब हम एक उधारण करेंगे जिससे हम चक्रवृति ब्याज और साधारण ब्याज की बीच का अंतर ग्याद करेंगे मान लीजिए आपको 10 प्रतिशत प्रति वर्ष के 10 से 1000 रुपे की रकम को के 2 वर्ष के चक्रवृति ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर पूछ लिया तो आप इसका साधारण ब्याज लिखेंगे पी गुणा आर गुणा टी भाग सब जो होगा 1000 गुणा तस गुणा दो भाग सब जो होगा 200 और इसका चक्रवृति ब्याज लिखेंगे जो होगा पी गुणा वन प्लस आर भाग सब का पावरेंज माइनस पी यह हमने इसलिए क्योंकि यह है हमारा मिश्रधन और यह है हमारा मूल्धन तो इन दोनों के माइनस से हमें यानि मिश्रधन में से हमें यदि हम मूल्धन घटा दें तो हमें चक्रवृति ब्याज मिलेगा वो हम ग्याद करेंगे ऐसे तो हजार गुणा एक प्लस दस आर सो का पावर दो माइनस हजार जो निकल कर गयाएगा हजार गुणा एक से कीज बाए सो माइनस हजार जो है दो सो दस तो पिछले उधारण में हमारा साधारण ब्याज है दो सो और चक्रवृति ब्याज है दो सो दस क्योंकि ब्याज होता है मिश्रधन माइनस मूल्धन यानि यदि हम मूल्धन को मिश्रधन में से घटा दें तो हमें ब्याज मिलता है तो इन दोनों ब्याज का अंतर है 210-200 यानि 10 जिससे हमें पता चलता है कि चक्रवर्दी ब्याज साधारण ब्याज से जादा है यदि किसी भी धारण में हमें दर positive यानि दर हमेशा 0 से बड़ा है तो हमेशा चक्रवर्दी ब्याज साधारण ब्याज से ज़्यादा आएगा तो इससे हम कह सकते हैं कि यदि हमारी दर यानि हमारे ब्याज का दर 0 से यानि 0 से ज्यादा है तो हमेशा चक्रवर्दी ब्याज साधारण ब्याज से ज्यादा होगा अब हम एक उधारन करेंगे जिस में घन शून्य से छोटा होगा यानि घन तर्नातमक होगा अभी तक हम ने जितने भी उधारन देखे उसमें हमारा दर घनातमक था यानि उसमें हमारी मूल धन बढ़ रही थी जब कि अभ हमारा मूल धन घटेगा देखते हैं हम उस उधारण के रूप है मान लीजी हमें एक यंद्र दिया है जिसकी कीमत है पीस हजार रुपर और हर वर्ष यह दस प्रतिशत से घड़ता है तो हमें इसका दर दिया गया है माइनस दस और हमें पूँच लिया गया कि दो वर्ष बाद इसकी कीमत कितनी रह जाएगी तो हमें समझ दिया गया है दो वर्ष तो हम चक्रवर्दी ब्याज के सूतर से लिख सकते हैं कि इसका दो वर्ष बाद मिश्रधन होगा पी गुणा वन प्लस आर भाग सौ का पावर टी तो हम लिख सकते हैं बीस हजार गुणा वन माइनस दस भाग सौ का पावर दो माइनस इसलिए क्योंकि हमारा दर्द तरनात्मक है यानि वह शून्य से छोटा है तो अब हम कह सकते हैं कि हमारा मिश्रधन होगा वीस हजार गुणा नौ भाग दस गुणा नौ भाग दस जो निकल कर के आएगा वीस हजार गुणा एक्यासी बाग सौ जो होगा 16200 तो हमारे यंतर की कीमत दो वर्द बाद 16200 रह जाएगी अब हम रोजमर्णा की जिन्दगी में इसका उधार रण देखेंगे मा लीजी इसी जंगल में 1000 व्रक्ष हैं तो बी होगा 1000 और हर साल व्रक्षों की संख्या 10% बढ़ जाती है तो आर होगा 10% तो हमें पूछ लिया गया कि 3 साल बाद व्रक्षों की संख्या क्या रह जाएगी तो समय हमारे पास दे रखा है 3 साल तो इधर हम चक्रवृद्वियाज का उप्योग लेंगे क्यूंकि हमें पता है कि हर वर्ष बाद जो मिश्रदन होगा हमारे पास वह अगले वर्ष के लिए मूलधन होगा तो हम 3 साल बाद इसका मिश्रदन यानि व्रक्षों की संख्या लिखेंगे A बराबर B गुणा 1 प्लस R भाग 2 भाग 100 का पावर T जो होगा 1000 गुणा 1 प्लस 10 भाग 100 का पावर T जो होगा 1000 गुणा 11 भाग 10 गुणा 11 भाग 10 गुणा 11 भाग 10 गुणा 11 भाग 10 जो होगा 1331 यानि तीन बर्ष बाद रक्षों की संख्या 331 से बढ़ जाएगी तो हमारे जंगल में अब 1331 रक्ष रह जाएगी तो इस प्रकार हम चक्रवर्दी व्याज का हमारे रोस्मर्रा की जिन्दगी में उपयोग ले सकते हैं जब हमें पता है कि हमारा मिश्रधन अगले वर्ष के लिए मूल धन होगा तो आज हमने साधारण ब्याज के सूतर का पुनहारा वर्दन किया जो होता है B गुणा R गुणा T भाग 100 और हमने चक्रवर्दी ब्याज के सूतर जाना जो होता है B गुणा 1 प्लस R भाग 100 का पावर T जो हमारा मिश्रधन होता है T वर्ष के बाद और हमने मिश्रधन मूल धन और ब्याज के बीच में एक सूतर जाना और हमने यह जाना की A बराबर P प्लस R यानि मिश्रधन बराबर मूल धन और जाना